प्रदेश में लोगडाउन 17 माई तक बढ़ चुका है अलग-अलग राज्यों से मज़ोरों की घर वापसी के प्रक्रिया भी शुरू हो चुकी है जिसके बारे में हमने आपको जानकारी दी ऐसे में एक महतुपूर्ण सवाल ये भी है कि लोगडाउन में बंद हुई फ्रक्रियों को री स्टार्ट करने का मंत्र क्या है मज़ोरों का वापस घर जाना ही इस परिस्टिका इलाज है या फिर फ्रक्रियों में ही सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करके उत्पादन शुरू करना ठीक रहेगा ये बड़े पेचीदा सवाल है और हिने सिर्फ काउग्जों और आंक्रों से नहीं समझा जा सकता इसके लिए प्राक्टिकल करना पड़ता है जमीनी हकीकत देखनी होती है मेरी सहयोगी श्वाता सिंग ने लॉगडाउन में कामकाज को री स्टार्ट करने की सूत्र योगगुरू रामदे की फैक्ट्रियों में जाकर ढूने और ये समझने की कोशुश की कि फैक्ट्रियों में कामकाज को जमीनी स्टर पर कैसे शुरू किया जा सकता है इसमें किस तरह की तक्नीकी दिक्कते आ सकती हैं और मज़़ूर काम करते हुए कोरूना से खुद को कैसे बचा सकते हैं आप भी देखे ये रपोर्ट कोरूना के खिलाफ लड़ाई में एक हिस्सा है कि आप किस तरीके से लॉकडाउन का पालन कर रहे हैं लेकिन जो इसेंशल चीजें बन रही हैं जिनका प्रोड़क्शन हो रहा है और जिनको कुछ रियायतें भी दी गई 20 अप्रेल के बाद उन प्रोड़क्शन यूनिट्स पे क्या चल रहा है तो आज हम स्वामी राम देव से चर्चा तो करेंगे तमाम मुद्दों पर लेकिन इस सवाल का जवाब जरूर लेंगे चुकि यहां पर हम पतंजली के इस फूड़ पार्क में हैं और आप तो एसेंशल आइटम से लेकर यहां पर इम्म्यूनिटी से लेकर हम कहें तो मेडिकल भी क्यूंकि सानिटाइजर भी बनता है तो आज आप हमारा टूर कराएंगे यहां का हाँ हमने पतंजली और रूचिस्वया दो बड़े गुरूप से हैं जिनको हम चला रहे हैं यहां पर करीब हमारे पास में महने में पांच लाख टन प्रोडेक्शन कैपिसिटी है जिसमें घी तेल से लेकर के हैंड सेनेटाइजर हैंड वास बाथिंग सॉप्स जो सेनेटा हमने साइब एक दिन ये फैक्ट्री बंद रही होगी पूरे लोगडाउन के दोरान हमने सेकेंड डे से ही सारे चीजों को नॉम्स को फोलो करते वे क्योंकि हम सारे कि सारे फूर्ट प्रोड़ेक्ट मनाते हैं घी आटा तेल और जो भी दाल चावल सब कुछ मसाले तो दू इम्म्यूनिटी के लिए खाया जाता है चवन प्राश पर क्या चवन प्राश बनते हुए भी एक सोशल डिस्टेंसिंग का ध्यान रखा जा रहा है केंद्र सरकार ने जो कहा कि कर्मचारियों के संख्या कम रखनी होगी उन चीजों का खयाल रखा जा रहा है अवल ये और स्वामी जी मैंने चवन प्राश आपका हमेशा बनते देखा पतीलों पर आज मैं देख रही हूँ पतीले पीछे रखे हुए हैं और चवन प्राश यहां मशीन पर है सेता दी पहरे तो डिस्टेंस मेंटेन रखने के लिए जो सोचल डिस्टेंसिंग के लिए जो नियम बनाएगे हैं उसकी हमने पूरी बुगलेटी बना रखी है और ये सारे प्रोटोकोल करीब दो लाख लोग पतंजरी रूची स्वाया के प्लांटों से लेकर के मैनिफेक्टिरिंग सप्लाई चैन डिस्टिबूशन में सब लोग काम करते हैं तो सब प्रोटोकोल का हम लोग पालन करते हैं जाता का आपने चेवन प्रास की बात पूछी तो पीछे पतीले रखे ये पतीले पहले मैं 10 रूपे का उधार में मतलब किराई पर ला कर दिया गया है कोरोना के समय में बिना चुए अगर किसी बिना इनसानों के उस तरीके से मशीन का ज्यादा प्रयोग ये बहतर है ये कोरोना के संकटकाल में भी और यह आप इसको हाईजिन के द्रिश्टि से भी देखे तो बिना किसी हैंड टच के पूरा पतंजली का ये चुन प्रास तैयार होता है और उसके लिए पूरा जो प्लांट आप देख रहे हैं बहुत बड़ा प्लांट है वहां से लेकर के और आगे धूर तक तो क्योंकि इस समय यद्देपीस का में सीजन तो अक्टूबर नॉम्बर दिसंबर में आता है लेकिन अभी डिमांड इ पीच कोई सोशल डिस्टेंसिंग नहीं है उनके हिसाब से है माने उनमें करीब एक फिट का फासला रहता एक एक डब्बे के बीच में यहां करके फिर यह ओटोमेटिक वहां से पूरा चेंप्रास तैयार हो करके पाइपलाइन से नीचे आ जा रहा है और नीचे आने के बा करम है आप हाथ लगा के देख सकते हैं और इसके अंदर भरने के बाद में फिर धकन लगाया जाता है धकन लगाने के बाद में इसको फिर सील कर देते हैं और फिर यह ओटोमेटिक उसके अंदर चला जाता है फेटी के अंदर तो कहें पर भी जो चेंप्रास है वो हैंड इ स्टाफ गहटाने को लेकर सरकार की तरफ से कहा गया वो क्या किया गया है हमने लगवग 50% यहां स्टाफ कर दिया है और तीन सिफ्ट कर दिये और हमने एक भी आदमे को नोकरी से नहीं निकाला है जैसे प्रधान मंतरी जे ने कहा सोचल डिस्टेंस को भी मेंटेन रखा है और लोगों की रोजी रूटी का भी ध्यान रखा है कि एक भी व्यक्ति वेरुजगार नहीं होना चाहिए कुछ एसेंशल चीजों के लिए जो एसेंशल कॉमोडिटीज खाने पीने की चीज़ है अगर उदर भी चलते हैं शुरू में जब आप लोगोंने एसेंशल चीजों का प्रोड़क्शन ओन रखा तो क्या आपको सप्लाइए में दिक्कत आई थी शुरू में दो-तीन दिन जरूर दिक्कत आई यहों की भी सप्लाइए पूरी नहीं हो पाई और ट्रकों की मुमेंट में भी बहुत दिक्कत आई तो हमने पी एमो में भी बात की होम निश्टर स्री अमित सांची से भी बात की और तीन-तिन के अंदर ये उन चीज़ों को ठीक कर लिया गया और आज करीब हमारे हजार से ज्यदा अपने ट्रक्स है वतंजली के और आटे से लेकर के जलीया से लेकर के बेशन से लेकर के फी टेल मसाले का वहां किहां कर तयार कर रह है स्वदेशी का कॉल देते थे और आज जो है वो समझ में आ रहा है कि आत्म निर्भरता कितनी आवश्यक है तो उसमें स्वदेशी एक बार फिर ये बता रहा है कि स्वदेशी अगर रहेगा तो चाहे दुनिया से हमारा संपर्क कटा रहे लेकिन भारत में कोई दिखत नहीं है स्वदेशी का जो हमने संगल्प इस देश के सामने दिया वो इसी दृष्टी के साथ दिया कि आरक्षेत्र में देश आत्म निर्भर हो स्वावलम भी हो और इसी आत्म निर्भरता ने भारत को आज तक इस जंग में मजबूती से खड़ा करके रखा हुआ है अगर दनिवाद हम से बाटी नमस्ते